उदेपूर पिछले कुछ सालों पे राजस्तान का one of the hottest tourist destination बन गया है और एक आप भी एक उदेपूर की trip प्लान कर रहे हैं तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौन कौन सी वो प्लेसिस है जो आपको definitely visit करनी चाहिए उदेपूर में इस वीडियो में मैंने जितनी भी प्लेसिस आपको बताईए उन सारी प्लेसिस पे हमने डीटेल वीडियो बनाए हमारी चैनल पे तो हमारी चैनल पे जाके आप उदेपूर सीरीज देख सकते हैं Hello guys and welcome back to another video और इस वीडियो के end में मैं आपको एक two days की itinerary भी प्लान करके दूँगा जिससे आप ये सारी प्लेसिस आराम से कवर कर सकते हैं Now let's start the video So the first place that you must visit in उदेपूर is of course the city palace City palace एक palace का पूरा complex है जिसके अंदर छोटे बड़े कुछ 11 महल है City palace का बनाने में कुछ 400 साल का टाइम रगा था और आप जब इसके अंदर जाके इसका architecture देखेंगे तब आपको पता चलेगा ये कितना impressive structure है City palace की जो entry fees है वो है कुछ 300 रुपीस पर परसन और इसका visiting का जो time है वो 9.30 a.m. सुबे से लेके 5.30 p.m. शाम तक है City palace को पूरा explore करने में आपको कम से कम 2-3 गंटे लग सकते है and I would recommend कि आप यहाँ पर guide ले लीजिए जिसे की इस palace से जुड़ी सारी छोटी मूटी details आपको मिल जाए and trust me city palace में बहुत सारी चीज़े जानने के लिए यहाँ पर आपको guide 200 से लेके 300 रुपे पर मिल जाएगा which I think worth it है next place है जग मंदीर I know जग मंदीर का नाम सुनके आप में से काफी सारे लोगों को लगेगा कि यह कोई मंदीर है बट नहीं जग मंदीर is not a मंदीर जग मंदीर लेक पिचोला में जग आइलेंड पे बना हुआ यहाँ पर पहुंचने के लिए आपको city palace के अंदर से ही boat ride लेनी पड़ती है अब इस boat ride की दो अलग अलग ticket की prices है अगर आप दो बजे से पहले जग मंदीर को visit करते है तेन आपको per person 530 रुपीज देना पड़ता है इस boat ride के लिए और वहीं पर अगर आप दो बजे के बाद boat ride लेते हैं यह boat ride जो है दो बजे के बाद वाली वह sunset route में count होती है और इसलिए इसकी प्राइस तोरी ज्यादा है यहाँ पर आपको pay करने पड़ेंगे 750 रुपीज per person city palace से आपको हर एक गंटे पर boat ride मिलती है जो आपको जग मंदीर लेके जाएगी जग मंदीर पर आप कित restaurant है एक छोटा सा museum है और काफी सारी बैठने की जगह है जहां पर बैठ के photos क्लिक कर सकते एंट्री गेट के साइड में ही एक रास्ता जाता है जहां से आप जग मंदीर का जो garden है वह explore कर सकते हैं इस place पे ज्यादा तर टोरिस फोटोग्राफी और boating के लिए आते हैं तो अग जग्दीश टेंपल यह टेंपल सिटी पैलेस जाने के रास्ते पर ही पड़ता है और यह भी कुछ 400 साल पूराना मंदीर है जग्दीश टेंपल का जो construction है वह महाराणा जगत सिंह ने करवाया था और यह 1651 में बना था इस मंदीर में जो मूर्ति है वह भगवन विश्णू elephant और उसके साथ साथ dancers के बहुत सारे carvings आपको देखने को मिलेंगे मंदीर के चारों तरफ दूसरे छोटे चार और मंदीर है मंदीर का जो timing है वह morning में 4.15 से लेखे एक पीम तक है और evening में 4.15 से लेखे 8 बजे तक खुला रहता है अब चलते है थोड़ा old city से बाहर और इसे फोर्ट से पूरी उदेपूर city दिखा जाती है उसके साथ साथ lakes का भी बहुत ही अच्छा view मिलता है उस जमाने में mainly ये फोर्ट का यूज होता था मौनसून सीजन के जो बादल आते है उसको देखने के लिए ताकि पता चले बारिश कब होने वाली है और इसी लिए इ यहां से पूरे उदेपूर city का और लेक्स का बहुत अच्छा view मिलता है उसके साथ साथ ये प्लेस sunset के लिए बहुत ही famous है तो अगर आपको sunset देखने में इंटरस्ट है या फिर आपको photography में इंटरस्ट है तो definitely आपको ये प्लेस विजिट करना चाहिए सजनगर फोर्ट की जो एंटरी टिकेट है वो 10 रुपे पर परसन है और parking का कुछ 220 रुपे पर कार है और इसकी timing जो है वो सुबे 8 बजे से लेके शाम के 6 बजे तक है पर एंटरी जो है वो शाम के 5 बजे के बाद यहां बन कर दी जाती है तो अगर आपको सजनगर फोर्ट से कुछ लेक्स की जिसके लिए उदेपुर सबसे ज्यादा फेमस है वैसे तो उदेपुर में पाथ से ज्यादा लेक्स है बट सबसे ज्यादा जो टूरिस्ट के लिए फेमस है वो है लेक पिचोला एंट पतेसागर लेक सबसे पहले आईए बात करते हैं लेक पिचोला की जो की उदेपूर सिटी के एकदम बीच में है। लेक पिचोला एक artificial fresh water lake है और पिचोली गाउं के बाजु में बनाई गई थी इसलिए इसका नाम पड़ा पिचोला लेक। सिटी पैलेस भी लेक पिचोला के पास ही है। उसके साथ साथ आप लेक पिचोला पे बोटिंग करके दूसरे भी काफी सारे प्लेसे से जो एक्सप्लोड कर सकते हैं। लेक पिचोला में आप जगमंदीर के साथ साथ लेक पैलेस जो की जगनिवास के नाम से भी जाना जाता है वो भी विजिट कर सकते हैं। जगनिवास एक पैलेस हुआ करता था बट आज एक हेलिटेज होटल में कनवर्ट कर दिया गया और टूरिस्क के लिए ये प्लेस ओपन है अब बात करते हैं उदेबूती दूसरी सबसे फेमस लेक के बारे में जो कि है फतेसागर लेक इस लेक को महाराना फते सिंग ने बनवाया था और इसलिए इसका नाम है फतेसागर लेक फतेसागर लेक पे आप बोटिंग कर सकते हैं बट हमने जब डिसेंबर में विजिट किया था तब यहां पे कोविड की वज़े से बोटिंग बन थी फतेसागर लेक पे आप अच्छा होता है लाइटिंग भी होती है और आप आराम से बैठ के स्ट्रीट फूड एंजोई भी कर सकते हैं नेक्स्ट प्लेस है सहीलियों की बारी यह गार्डन है जो राना संगराम सिंग ने बनाया था अपनी रानी और उनके साथ आई 48 मेट्स के लिए ऐसा बोला जाता है कि यह गार्डन खुद राजानी डिजाइन किया था और उनकी रानी और उसके साथ आई 48 मेट्स को यह गिफ्ट किया था ताकि वो यहां पे प्लेजरेबल मोमेंट्स और रिलेक्स सिक्षन के लिए आ सके सहलियों की बारी की जो एंट्री बास्ट बट नॉट टॉल लीस्ट जो हमारी लीस्ट में है वो है शिर्पकराम का मतलब होता है आर्टिस्ट का विलेज और यह प्लेज आप जब विजिट करोगे तब आपको पता चलेगा कि कितना खुबसूरत यह बनाया गया है यहां पे आपको वेस्टन स्टेट्स जै इसने टाइम में कैसे घर हुआ करते थे और उसके स्ट्रक्चर कैसे हुआ करते थे वो सब बनाया गया है उसके साथ साथ नेशनल और इंटरनेशनल आर्टिस्ट ने मिलके पूरा एक स्कल्प्चर पार्क भी बनाया है इसके अलावा डिफरेंट डिफरेंट कल्चर के पू 55 रुपीज पर परसन है और यह जो टाइमिंग है वो मौर्निंग 7 एम से लेके शाम के साथ बज़े तक ओपन रहता है आई गूड रिकमेंड कि आप यहां कम से कम एक से डेड़ गंटा स्पेंड करें ताकि आप यह पूरा आराम से एक्सप्रोड कर सके इसके अलावा एक और प्लेस है जो हमारी लिस्ट में था बट हम टाइम के चलते विजिट नहीं कर पाए थे और वो है करणी मताट टेंपल नाव लेट्स टॉक अबाउट कि आप दो दिन में यह सारी प्लेसिस कैसे विजिट कर सकते हैं So I would recommend कि on day 1 आप morning में 9 बजे जगदिस टेंपल विजिट कर लिए यहाँ पर आपको maximum 30 मिनिट का टाइम लगेगा उसके बाद 9.30 आप city पैलेस में एंट्री ले लीजिएगा क्योंकि city पैलेस 9.30 को ओपन हो जाता है और आपको बिलकुल ट्राफिक नहीं मिनेगा So 9.30 से 11 बजे तक आप पूरा city पैलेस आराम से एक्स्प्लोड कर सकते हैं 11 बजे आप लेक पिछोला पे बोट राइड लेके जगमंदिर विजिट कर सकते हैं यहाँ पे आप एक गंटा या फिट देड गंटा आपके हिसाब से रह के फोटोग्राफिक करके एंजोई कर सकते हैं यह सारी प्लेसिस आप आराम से चल के एक्स्प्लोर कर सकते हैं क्योंकि यह सभी प्लेसिस एक दूसरे से बहुत ही नजदी है सिटी प्लेस के बाद आप करणी मता टेम्पल विजिट कर सकते हैं जो कि सिटी प्लेस के जो एक्ग से उसका रास्ता पड़ता है इवनिंग में आप फते सागर लिख जाके बोटिंग कर सकते हैं और स्ट्रीट फूल भी एंजोई कर सकते हैं नेक्स डे मॉर्निंग, अगर आपकी होटल जगदीश टेंपल के पास है, तो आप मार्केट एक्स्टोर कर सकते हैं सुबा और शॉपिंग भी कर सकते हैं, उसके बाद आप ग्यारा बजे अराउंड सहल्यों की बारे विजिट करें, वहां से आप सारे बारा के अराउंड शि अप्तोग्राफी कर सकते हैं, सज्जेंगर पैलेस को भी एक्स्प्लोड कर सकते हैं, और लास्ट में संसेट देखके आप 6.30 के आसपास वापस भी आ सकते हैं, तो यह था दो दिन का आइटनरी जो हमने फॉलो किया था हमारी उदेपूर ट्रिप में, चाहे तो आप यह फ दी है, उसमें जितनी भी टूरिस्ट अट्रेक्शन की फेमस प्लेसिस हैं, वो हमने कवर कर लिए हैं, और अगर आपको सारी वीडियो के बिहाइंड दे सीन्स और प्लेसिस के और भी फोटो चाहिए, तो फॉलो उस ऑन इंस्टाग्राम क्योंकि हम वहाँ पे रेगिलर जिए लगे रेग्स औरे रेग्स और इनुर्स और अबना उन्से खड़ाएंग तर दैंड आग्स सारी यह चाहिए